तो जय माता दी सभी को, मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंकनिफ्टी कल उनतीस फरवरी यानी कि बुधवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। कल दोस्तों निफ़्टी और बैंक निफ़्टी दोनों की मंथली एक्सपायरी है, तो इन डिटेल में हम डिस्कस करेंगे कि कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो शुरू करते हैं दोस्तों बैंक निफ़्टी से। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने डिस्कस किया था अगर मार्केट जो ये साइडवेज रेंज है यानी कि छियालीस हज़ार सात सौ के ऊपर निकल के कोई स्विंग बनाएगी तो हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने किया भी कॉल साइड प्लान। निफ़्टी में क्या था, निफ़्टी में भी बहुत अच्छा ब्रेकआउट आ रहा था, लेकिन जब ये स्ट्रेंथ मुझे नहीं दिखी तो हम उसमें से कॉस्ट पे निकल गए थे। फिर दूसरा जो अपॉर्चुनिटी मिलनी थी वो इस स्विंग के नीचे ही हमने डिस्कस किया था कि छियालीस हज़ार चार सौ के नीचे अगर निकलती है तो फिर छियालीस हज़ार का लेवल, छियालीस हज़ार सौ का लेवल हमको देखने को मिल सकता है। ये लेवल दोस्तों हमको यहाँ पे जब ब्रेकडाउन हुआ था तब देखने को मिलने वाला था, लेकिन उस दिन क्या हो गया, ट्रैप हो गया और उस दिन कल की बजाय ये आज ऐसा मोमेंटम हो गया। यहाँ पे मैंने जब छियालीस हज़ार चार सौ के नीचे ब्रेकडाउन कर रही थी बैंक निफ़्टी, तो पेपर ट्रेड करने के लिए हमने एक स्टडी भी दिया था बैंक निफ़्टी का पुट साइड का, जिसमें हमको डेढ़ सौ दो सौ पता नहीं कितने कुछ पॉइंट्स उसमें मिले। हालांकि वो कोई रियल पॉइंट नहीं होते हैं, पेपर ट्रेड करने के लिए वो स्टडी होती है, लेकिन जैसी हमने एनालिसिस की थी एक बार ट्रैप जरूर किया, लेकिन उसके बाद मार्केट बिल्कुल वैसा ही चला। अब कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकता है, देखिए भाई ध्यान से सुनिएगा, जब एक्सपायरी से पहले दिन मोमेंटम हो जाता है तो बहुत कम चांस होते हैं कि एक्सपायरी वाले दिन भी मोमेंटम होगा। अब की बार थोड़े से चांस इसलिए ज्यादा है क्योंकि वीकली एक्सपायरी नहीं है, मंथली एक्सपायरी और दोनों की एक साथ है, निफ़्टी और बैंक निफ़्टी दोनों की। तो हम कहां पे प्लान कर सकते हैं, एक चीज याद रखिएगा दोस्तों, पैंतालीस हजार नौ सौ तिरसठ पे बैंक निफ़्टी का क्लोजिंग आया है, ठीक है। तो अगर बैंक निफ़्टी फ्लैट खुलती है, मतलब छियालीस हजार की रेंज में आसपास खुलती है, फिर से ये इस लो को ब्रेक करती है, यानी कि आज का जो लो है छियालीस हजार सॉरी पैंतालीस हजार नौ सौ का जो आज का लो लगाया है, इसके नीचे अगर ये फिर से ब्रेक डाउन करती है तो फिर पैंतालीस हजार छह सौ तक का हमको एक मोमेंटम और देखने को मिल सकता है। ये जो प्राइस एक्शन बना इसको फॉलो थ्रू मिल जाएगा, पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं पुट साइड प्लान करना पसंद करूंगा। कॉल साइड कब जा सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा भाई थोड़ा सा। अगर बैंक निफ़्टी छियालीस हजार के ऊपर खुलती है, छियालीस हजार के आसपास खुलती है और ये छियालीस हजार दो सौ के ऊपर निकलना शुरू हो जाती है, इस तरीके का कोई स्विंग बनाती है, तो छोटे टारगेट के लिए मैं यहाँ पे फिर से बोल रहा हूं, बड़े टारगेट के लिए यहाँ पे प्लान नहीं कर सकते हैं क्योंकि काफी वोलेटाइल रहेगी। ये नो ट्रेडिंग जोन है दोस्तों। हाँ, अगर निकलती है छियालीस हजार दो सौ के ऊपर फिर से, यानी कि जो आज की ये रेंज बनाई है इसके ऊपर निकलती है तो हमको दो सौ तीन सौ पॉइंट और रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो मैं थोड़ा सा छोटा स्टॉप लॉस डाल के चालीस पचास पॉइंट का और वन इस टू टू या वन इस टू थ्री टारगेट के लिए मैं कॉल साइड प्लान करूंगा, यानी कि सौ एक सौ बीस पॉइंट के लिए टारगेट प्लान करूंगा, क्योंकि यहाँ पे फ्रेश सेलिंग एरिया बन गया है छियालीस हज़ार छः सौ, साढ़े छः सौ के आसपास, जो कि पहले क्या था, रेजिस्टेंस था, अब इसके नीचे आ गई तो क्या बन गया सब, पहले क्या था, ये रेजिस्टेंस था, अब इसके नीचे हाँ ब्रेकआउट आने के बाद ये जब इसका वापस से ब्रेकडाउन हुआ तो ये सेलिंग एरिया बन गया, ठीक है, और फ्रेश सेलिंग एरिया। तो इस चीज़ का याद रखिएगा। हाँ, एक चीज़ और याद रखना, अगर कल दोस्तों मार्केट गैप अप खुल जाए ना, मान लीजिए सीधा गैप अप खुल गई छियालीस हज़ार चार सौ तीन सौ इस रेंज में, यानी कि निफ़्टी में भी मैं बताऊंगा, पहले बैंक निफ़्टी का थोड़ा सा ये ध्यान से देखिएगा। ये दोस्तों जो रेंज है ना छियालीस हज़ार छह सौ से लेके पूरे छियालीस हज़ार के बीच में, ठीक है, या छियालीस हज़ार सौ मान लीजिए, इस रेंज में अगर गैप अप खुलती है मार्केट तो फिर इसी रेंज में मार्केट घूमती रह सकती है सारा दिन, यानी कि लोगों को ट्रैप कर सकते हैं बुरी तरीके से, और ऑपरेटर जो है कॉल पुट दोनों साइड के शॉर्ट करके आराम से थीटा खा सकते हैं। तो इसके बीच में अगर बैंक निफ़्टी खुले तो ट्रेड को इग्नोर कीजिएगा। हाँ, अगर ज़्यादा ही बुलिश होनी होगी तो छियालीस हज़ार छः सौ के ऊपर ही प्लान कर सकते हैं। इसके बीच में दोस्तों ट्रेड प्लान करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। अगर गैप डाउन खुल जाती है तो एक बार प्रॉफिट बुकिंग, सॉरी, एक बार रिकवरी आ सकती है। अगर गैप डाउन खुल गई थोड़ा बहुत छियालीस सॉरी पैंतालीस हज़ार छः सौ के आसपास क्या है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। तो अगर इसके बीच में कहीं खुलती है बैंक निफ़्टी गैप डाउन, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, अगर ये वापस ऊपर आज के जो क्लोजिंग प्राइस इसको टच करके फिर से दिन का लो ब्रेक करेगी तो पैंतालीस हज़ार छः सौ तक का हमको टारगेट मिल सकता है। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड प्लान कर सकता हूं। लेकिन ज़्यादा बड़ा गैप डाउन खुल गई पैंतालीस हज़ार सात सौ के आसपास और पैंतालीस हज़ार पाँच सौ छः सौ इस रेंज में आके अगर ये कोई पॉजिटिव कैंडल बनाती है तो और उसका हाई ब्रेक करती है तो फिर यहाँ से हम आज के क्लोजिंग प्राइस तक की रिकवरी भी प्लान कर सकते हैं। बाकी डेटा का भी हिसाब देखेंगे क्या डेटा बन रहा है। चलिए निफ़्टी को देख लेते हैं। निफ़्टी में भी दोस्तों हमने कल यही डिस्कस, हालांकि निफ़्टी में हमारे टारगेट क्लियर नहीं थे क्योंकि बीच में मूविंग एवरेज आ रही थी, लेकिन एक ही कैंडल ने भाई सब कुछ तोड़ दिया, ठीक है। और यहाँ यहीं पे सपोर्ट था निफ़्टी में भी, जैसा कि हमने मार्क किया था इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास, और आराम से निफ़्टी यहाँ पे आ भी गई थी। अगर मैं स्टडी की दोस्तों बात करूं, आप सुबह का व्यू देखोगे तो दोस्तों मार्केट आज हल्की गैप अप ओपन हो रही है, अभी तक का डेटा फ्लैट बना हुआ है, मार्केट ब्रेकआउट लेवल पे, लेकिन कई दिन से फेक ब्रेकआउट आ रही है, ये भी हमने डिस्कस किया था कि एकदम से न घुसे, इसीलिए हम आज बैंक निफ़्टी में नहीं गए। निफ़्टी का डेटा पॉजिटिव था, शुरू में हम निफ़्टी में मैंने ट्राई किया था, लेकिन मैं बिल्कुल कॉस्ट के आसपास इसमें से निकल गया था। फिर मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए एक स्टडी भी पोस्ट की थी बैंक निफ़्टी की। बैंक निफ़्टी में भी हम कॉल साइड गए थे जिसमें बीस तीस पॉइंट गए भी। हालांकि अब ये छियालीस हज़ार पाँच सौ का जैसे कि पुट है, इसमें छः सौ साढ़े छः सौ का पता नहीं कितने का हाई लगा, लेकिन ये कोई रियल प्रॉफिट नहीं होता है। जैसा कि वीडियो में बताया था, मैंने लिखा भी था लास्ट वीडियो इसमें कि वीडियो में जैसा कि मैंने बताया था उसी तरीके से मार्केट चल रही है, इस वजह से मैं स्टडी पोस्ट कर दी। ये हमेशा मैं नहीं करता हूँ, अभी तो रेगुलर सा कर रहा हूँ, लेकिन जब बनती है मैं थोड़ा सा तभी कोशिश करता हूँ जब डेटा हमारे फेवर में हो। तो ये चैनल है दोस्तों, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, सौ परसेंट फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा, उसी से ज्वाइन करना अगर करना चाहो। कॉल टिप्स के लिए नहीं आना भाई, हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है। हाँ, सीखने के लिए आ सकते हो, बहुत कुछ डेटा पॉजिटिव नेगेटिव मैं अपडेट करता रहता हूँ, जो भी मेरे से बन पड़ता है। अगर आप दोस्तों सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे चालीस हज़ार, पचास हज़ार, पचपन हज़ार, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं। ना तो भाई मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से किसी को एक पैसा कॉल टिप्स के लिए ना दें। अब निफ़्टी को देखिए, जहां से निफ़्टी आज गिरना शुरू हुई, ये स्ट्रॉन्ग सेलिंग एरिया बन गया है भाई, स्ट्रॉन्ग सेलिंग एरिया जिसको बोलते हैं। बीच में आ गई है मूविंग एवरेज। तो जैसा कि बैंक निफ़्टी में था, अगर निफ़्टी गैप अप खुलती है बाईस हज़ार चालीस के आसपास और ये बाईस हज़ार चालीस के लेवल को इस तरीके से रिस्पेक्ट करके स्विंग बनाती है अपर साइड, तो हमको एक बाईस हज़ार एक सौ बीस या फिर बाईस हज़ार एक सौ साठ इस मोमेंटम तक हमको टारगेट मिल सकता है। रिकवरी इतनी ही आ सकती है क्योंकि ये तो फिर फ्रेश सेलिंग एरिया है। मैं पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा, चाहे वो फ्लैट खुल के भी जाइए। जो लास्ट स्विंग है इसके ऊपर जब तक नहीं निकलती है तब तक बहुत ज़्यादा रिस्की रहेगा। और अगर बड़ा गैप अप खुल जाती है निफ़्टी तो ट्रेड को भाई इग्नोर करना, फिर ये इसी रेंज में इसको घुमाते रहेंगे और दोनों साइड का थीटा खाते रहेंगे। अगर दोस्तों फ्लैट खुल के ये फिर से आज के लो को ब्रेक करती है, ब्रेक करने के बाद एक स्विंग बनाती है, तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट हमको और करेक्शन देखने को मिल सकती है। पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। गैप डाउन खुल जाए तो वहीं बैंक निफ़्टी वाला ही हमारा स्टेटस रहेगा। अब निफ़्टी में जो सपोर्ट दिख रहा है बहुत ज़्यादा दूर है भाई, इक्कीस हज़ार सात सौ के आसपास है, यहाँ पे सपोर्ट है इक्कीस हज़ार सात सौ, सात सौ पचास के आसपास। तो डिपेंड करता है कितना गैप डाउन खुल रही है। अगर यहाँ पे सीधा सात सौ पचास के आसपास गैप डाउन बड़ा खुल रही है तो मार्केट रिकवरी कर सकती है। एक बुलिश कैंडल बनी, फिर उसका अगर हाई ब्रेक होता तो ये गैप फिल हो सकता है। दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और अगर हल्का फुल्का गैप अप खुलती है थोड़ा सा इंतजार करेंगे, अगर रिकवरी आती है तो आज का जो क्लोजिंग प्राइस है इसको टच करके ये वापस दिन के लो के नीचे निकल सकती है। और जब तक दिन का लो नहीं टूटे तब तक पुट साइड प्लान मत कीजिएगा, ठीक है। गैप अप, गैप डाउन खुले, थोड़ा सा रिकवरी दिखाए, हल्का गैप डाउन की मैं बात कर रहा हूँ, हल्की रिकवरी दिखाए, फिर से अगर ब्रेक डाउन कर रही है दिन के लोगों तो यहाँ तक का टारगेट मिल सकता है सात सौ पचास, आठ सौ तक का। और अगर यहाँ पे आके कोई डब्ल्यू पैटर्न बना दे तो दोपहर बाद ये यहाँ से रिकवरी भी कर सकती है। ऑप्शन चैन की दोस्तों अगर मैं बात करूं, ऑप्शन चैन को देख लेते हैं। देखिए इक्कीस हज़ार नौ सौ बाईस हज़ार का लेवल देखिए, दो लाख तीन हज़ार मंदी वाले बैठे हैं भाई, एक लाख पाँच हज़ार तेजी वालों के मुकाबले, यानी कि स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन गया। तो बाईस हज़ार के ऊपर निकल के अगर कोई स्विंग बना दिया तो ये बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाएंगे और जितना आज गिरी है मार्केट कल उतना ही रिकवरी भी कर सकती है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। हालांकि जब एक्सपायरी होती है तो ऑप्शन चैन पढ़ने का मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि जो प्रीमियम होते हैं कम हो जाते हैं और प्रीमियम कम होने की वजह से जो ओ, क्या बोलते हैं ओपन इंटरेस्ट होता है वो ज़्यादा हो जाता है, तो पता नहीं चलता कि सेलर का है या बायर का है। ठीक है, नौ सौ के नीचे अगर दोस्तों निकलती है तो एक मोमेंटम हमको आठ सौ तक का भी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो सपोर्ट दिख रहा है आठ सौ पर ही दिख रहा है। दस बजे ग्यारह बजे के बाद ही ऑप्शन चैन को देखना, और कल तो ना ही देखे तो बढ़िया है, क्योंकि ट्रैप कर सकती है मार्केट ऑप्शन चैन के हिसाब से, तो जिस तरीके से ओपन इंटरेस्ट बनता है। अब यहाँ पे देखिए छियालीस हज़ार का लेवल साइकोलॉजिकल लेवल है, एक लाख इकसठ हज़ार कौन बैठे हैं मंदी वाले, एक लाख छः हज़ार तेजी वाले। तो छियालीस हज़ार के ऊपर छियालीस हज़ार सौ दो सौ इसके ऊपर निकल के अगर कोई स्विंग बनता है तो ये बहुत सारे लोग ट्रैप होंगे, जैसे ही पोजीशन काटेंगे शॉर्ट कवरिंग मार्केट में आ सकती है। डाउन साइड की मैं बात करूँ तो छियालीस हज़ार के नीचे अगर निकल के कोई स्विंग बनता है तो ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से पैंतालीस हज़ार पाँच सौ पर ही सपोर्ट है। देखते हैं जैसा भी होगा आ, हम डिस्कस करेंगे। अगर डेटा अपडेट करना होगा तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। एक चीज़ याद रखना, अगर मार्केट आपको कल साइडवेज दिखे या फिर नो ट्रेडिंग जोन में निफ्टी बैंकनिफ्टी दिखे तो भाई ट्रेड मत करना, जीरो हीरो के चक्कर में मत पड़ना, लॉस कर बैठोगे। मार्केट हर रोज खुलेगी, फिर कभी देख लेंगे। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, कल एक्सपायरी दोनों इंडेक्स की एक्सपायरी को यही चीज़ें याद रखनी होती है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जो तुम लोग वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।